Right to health bill आने से पहले ही विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल सरकार इस बजट सत्र में right to health bill लाने की मंशा बनाने में लगी है और निर्देश भी दे दिए गए हैं, लेकिन निजी अस्पताल संचालकों का कहना है ये बिल किसी भी तरह से स्वीकार नहीं किया जाएगा अगर बिल में बदलाव नहीं होता है तो। हालांकि जो सरकार है उनका तर्क है कि इस बिल में किसी तरह का बदलाव नहीं होगा। इस बिल के आने से कहीं ना कहीं इमरजेंसी में लोगों को निःशुल्क इलाज मिल पाएगा, साथ ही साथ अधिकारियों की जानकारी भी मिल पाएगी। लेकिन निजी जो अस्पताल संचालक है उनका कहना है कानून में किसी तरह का बदलाव अगर नहीं किया जाता है, बिल में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाता है तो इस बिल को स्वीकार नहीं किया जाएगा, क्योंकि इस बिल के तहत रूरल क्षेत्र की अगर बात करें वहां पर सरपंच और प्रधानों को कार्रवाई के निर्देश दे दिए गए हैं, लेकिन इस कानून में चिकित्सकों के लिए किसी तरह की व्यवस्था नहीं की गई है। अगर ये बिल आएगा तो निश्चित तौर पर निजी अस्पताल संचालकों की ओर से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। ये बिल किसी तरह की भी मान्य नहीं होगा। निजी अस्पताल संचालकों का कहना है कि कोई भी व्यक्ति अपनी अपने आप को इमरजेंसी में भर्ती करने को कह सकता है कि उनकी हालत गंभीर है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो निजी अस्पताल हैं उनको नुकसान होगा। इसकी भरपाई सरकार करेगी या नहीं करेगी, इसका भी बिल में किसी तरह का जिक्र नहीं है। लेकिन सरकार का साफ तौर पर तर्क है कि इस बिल को सदन में इस बार पास किया जाएगा ताकि आम जनता को राहत मिल सके, क्योंकि सरकार की मंशा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जिस तरह निजी अस्पताल संचालकों की लूट मची होती है, इसके चलते जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं उनको राजधानी जयपुर में एस एम एस अस्पताल का रुख करना पड़ता है। घंटों लाइनों में लगने के बाद भी इलाज नहीं मिलता है। अगर ये बिल आ जाएगा तो लोगों को उचित इलाज भी मिल जाए मिल पाएगा और अच्छी सेवाएं भी मिल पाएगी। हालांकि क्राइटेरिया क्या फिक्स करेगी ये सरकार अभी तक इसका बखान नहीं किया है, लेकिन सरकार पूरी तरह से तैयार है। प्रशासनिक अधिकारियों की ओर से पूरी बिल को लेकर तैयारियां कर ली गई है। अब तेईस जनवरी से जिस तरह सदन की कार्रवाई शुरू होगी, निश्चित तौर पर इस बिल को लाने के साथ ही सरकार आम जनता को भी सौगात देगी ताकि जनता को निजी अस्पतालों में भी उचित इलाज मिल सके। इस बिल के लाने के से पहले भी हमने देखा था कि निजी जो अस्पताल संचालक है उनकी ओर से विरोध दर्ज कराया गया था, सरकार को ज्ञापन सौंपा गया था कि ये बिल जो निजी अस्पताल है वो स्वीकार नहीं करेंगे जब तक इसमें बदलाव नहीं होता। लेकिन सरकार ने अपनी मंशा तय कर दी है, वहीं निजी अस्पताल संचालकों ने भी अपनी मंशा तय कर दी है। अगर सरकार सदन में इस बिल को लाती है तो निजी अस्पताल संचालक सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। बदलाव की मांग निजी अस्पताल संचालकों की ओर से की जा रही है, लेकिन सरकार अब इस बिल में बदलाव करने के मूड में दिख नहीं रही है। तो निश्चित तौर पर अब सब तेईस जनवरी से सदन की कार्रवाई शुरू होगी। इस बिल के आने से आम जनता को तो राहत मिलेगी, लेकिन मोटी दुकान चलाने वाले निजी अस्पतालों की जो जो है जेब कट जाएगी। तो ऐसे में जेब कटने के भय से निजी अस्पताल संचालक जो है विरोध पर उतर गए हैं। सरकार को चेतावनी दी है, अगर ये बिल में बिना बदलाव के लाया जाता है तो सड़कों पर उतरकर विरोध दर्ज कराया जाएगा। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.